प्यारे दर्शकों, बहुत कोए भक्त अगहोरी तांत्रिक पूजा करवाना चाहता है, लेकिन सही गुरुजी नहीं मिलने के कारण वह सब भक्त अपना पूजा नहीं करवा पाते हैं। प्यारे भक्तों, आप किसी से भी अगहोरी तांत्रिक पूजा करवाना चाहते हैं, पहले आप वीडियो कॉल करके देख ले, फिर विश्वास करें। स्वगत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का ये खास प्रोग्राम हम महिराओं के लिए लेकर आई हैं। गूम हिराइप जिनका प्रेमिय उनसे बात नहीं करता, या पधी किसी दूसरी औरत के चक्कर में आगिया है, और घर पर आप पर और आपके बंचों पर ध्यान नहीं लेका। और इससे हम लेकर आएंगे आपके परिशानियों का निजार। मासिक दर्म के व्रप्त से वशी करिंग करेंगे। जी हां, मासिक दर्म किसी भी स्त्री के जीवन का अनिवार्य हिस्सा होता है। जैसे ही कोई योधी अपने योवन के पूनता को प्राप्ट होती है, उसका मासिक दर्म शुरू हो जाता है। मासिक दर्म में वो शक्ति होती है कि इसी के परिणाम फरूख इस दुन्या में मनुस्य जाती का विकास संभव हो पाई रहा है। इसने प्राचीन कार में ही तंत्र के जानकारों ने मासिक दर्म को बहुत उप्योगी माना है। मासिक दर्म के रग्त की शक्ति से किसी को भी आकरशित किया जा सकता है। ऐसी रोतियां जो अपने पती लग प्रेमी का प्यार पानी में आसफल हो गई हैं। उन्हें मासिक दर्म के रग्त से वशी करन के प्रेयोग को जरूर करना चाहिए। यह एक ऐसी वस्तु है जो हास्त्री को सहजी उप्लब्ग है। तो क्यो ना इसका लाव उटाया जाए और अपने जीवन को सुख्व में बनाया जाए। दोस्तों इस वशी करन को करने से पूरूस के अंदर आपके लिए बहुत तीव के आकरसर पैदा होगा। वो आपके मुह में पढ़ जाएगा और आपके कहें तो सागी कारे करेगा। तो आए अब बताती हूँ कि आखिर आपको करना क्या है। आपको अपने मासिक दर्म के दो दिनी सुपाई को करना है। तो आए अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इस विधी को करने के लिए किस कि सामगरे के आवश्यक्ता होगी। और आप इस अच्व पिधी को कैसे करेंगे। तो सबसे पहिए आपको चाहिए होगा आपके मासिक दर्म का कपड़ा, निम्बू, मिट्पी का मटका और लाई कपड़ा। बस इतनी सामान से आप अपने प्रेमी और अपने पती को अपने वश्मे कर सकती हैं। अपने प्यार के बंधन में हमेशा के लिए बान सकती हैं। और हाँ दोस्तों, ये बहुत ही प्रचन्ड विधी है। इसके इसका प्रयोग बहुत ही सोच समझ कर कीजिएगा। क्योंकि इसके एक बार करने के बाद वो व्यक्ति सारी उम्र आपका ही हो करने जाएगा। और इस विधी का कोई तोड़ भी नहीं है। इसके ध्यान रखेगा। आई आप इस विधी को कैसे करना है उसका तरीका बताती हूँ। आपको सबसे पहले अपनी तरजिनी उले बढ़ी जट लगाकर तेलब करना है। फिर हाप में निम्बू लेकर उस पर सिंदोर लगाते हुए इस मंत्र को उच्चारण 11 बार करना है। मंत्र इस पतार है योनी मंत्र शरी रया कुझ वासीनी कामदा। और फिर निम्बू को मित्ती के मट्गे में डाल कर लाग कपरे से बांग दे रहा है। और बहते हुए पानी में विसर्जित कर देना है। दो दिन ये करने से आपका पती पराइस्त्री को छोड़ देगा। और सिर्फ आपसी ही प्रेम करेगा। तो बिना समय बर्बार करें वशी करन प्रयोग करें और अपने पती या अपने प्रेमी को अपने पास ले आए। कोई वह समस्या है जिसका समधान अबसे नहीं हो रहा। तो स्क्रीन फड़ दिये गए नंबर पर तूरू जी को कॉल कर अपनी पहलेशानियों से गजात पाई है। अमस्कार।